हेलो थियर फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो चलो फटाफट से अपने एपिसोड को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करते हैं और आई होप कि आप लोग को ये एपिसोड काफ़ी पसंद आएगा। तो मैं आप लोग को पहले पिछला एपिसोड बता देता हूँ। पिछले एपिसोड में हमने देखा था जोयान पहुंच गया था कैयोस ब्लड क्लिप में, जहां पे जोयान की मुलाकात काफी सारे एल्डर्स से होती है, कुछ जानी पहचानी शख्सियत से होती है जिन्हें जोयान जानता था। साथ ही जोयान वहां पे काफी पावरफुल लोगों को भी देखा था जिनकी पावर एम्परर कल्टीवेशन लेवल तक पहुंच चुकी थी। देन हमने देखा था क्लिप से कुछ पावरफुल लोग निकलते हैं जो कि ऑब्वियसली मैजिकल बीस्ट थे, लेकिन तभी वहां पे अपेयर होते हैं इन और यंग एल्डर, और इनके मास्टर भी वही थे जो कि हेवन सरमाउंटिंग एल्डर के मास्टर थे, और ये शायद वही फिस्ट अटैक लेने के लिए आए थे जो कि जोयान को चाहिए था। देन हमने देखा था कि उनके समझाने के बाद वो बीस्ट वहां से भाग जाते हैं। तभी वहां पहुंचता है जोयान और मर्सेनरी अलायंस के लोग, जो कहते हैं आपने ऐसा करके अच्छा नहीं किया, जिस पर एल्डर कहते हैं कि तुम केवल
अपने ग्रैंडफादर के दम पे उड़ रहे हो। देन हमने देखा था कि इसके बाद वो कहता है यहाँ का सारा ट्रेजर हमारा है, लेकिन उसकी कोई सुनता ही नहीं है, और सीधा सभी लोग जाते हैं क्लिफ के अंदर, जहाँ जोयान भी गया था तो उसे एक मैदान दिखा था जो कि रेत से भरा हुआ होता है, जिसके बाद जोयान एक डायरेक्शन को फॉलो करते हुए अंदर निकल जाता है और काफी सारे डोर्स जोयान वहाँ पे देखता है। जिसके बाद जोयान को वहाँ पे एक बंदा दिखता है जो कि होता है वान लाओ सेंग, जिसने उसे और मू यांग को मारने के लिए अलायंस में हाथ मिलाया था और फिर वहां से भाग भी गया था, जो कि एक dragon beard azure spirit ginseng को खोज लेता है। तभी जान कहता है ये मुझे दो और तुम निकल लो, लेकिन वो ऐसा नहीं करता और वहीं पे मैंने एपिसोड एंड किया था। तो ये वाला एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। अब तक लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया कर लो यार। इस टाइम पे जोयान यही सोच रहा होता है कि इस बंदे ने मू युआंग और उसे मारने के लिए अलायंस में हाथ मिलाया था कि तभी अचानक से बान लाओसेन एक जोरदार धमाके के साथ जोयान के ऊपर अटैक कर देता है और काफी सारी गोल्डन कोई चेन्स स्पेस में क्रिएट हो जाती हैं जो एक ही पल में जोयान को फंसाने के लिए दौड़ पड़ती हैं। हालांकि तभी जोयान अचानक से खुद को कंट्रोल करता है और एक चमक चमकती हुई तेज लाइट फ्लैश होती है और जोयान तुरंत ही अपने दोनों हाथों से क्रिम्सन गोल्डन फ्लेम को अपेयर करता है और उन गोल्डन चेन्स को तुरंत ही डिस्ट्रॉय करने लगता है। ये देखकर बान लाओसेन काफी ज्यादा चौंक जाता है क्योंकि उसकी कोई चेन्स जोयान के हेवनली फ्लेम के सामने धीरे धीरे मेल्ट हो रही होती है और डिस्ट्रॉय होते हुए कोई की एयर में बदल जाती है। ये देखकर वो काफी हैरान होता है कि अपने इतने खतरनाक अटैक को इतनी कम डिस्टेंस के बाद भी जोयान ने रोक दिया था। बान लाओसेन की पूरी बॉडी ही कांपने लगती है और वो तुरंत ही कुछ कदम तक पीछे हट जाता है। जिसके बाद जोयान बान लाओसेन को एक स्माइल के साथ देखता है, जो कि ऑब्वियसली हमें पता है कि स्माइल तो बिल्कुल भी नहीं है। जिसके बाद जोयान तुरंत ही आगे बढ़ के अपने हाथ में फ्लेम को अपेयर करता है और धीरे से आयरन डिब्बे को पकड़ लेता है। जिसके बाद जोयान वहां पे फील कर सकता था कि एक कोई बैरियर है जो कि जिनसेन को प्रोटेक्ट कर रहा होता है और ये जिनसेन ड्रैगन बियर्ड की तरह दिखाई दे रहा होता है। साथ ही जोयान को पता था कि इस बैरियर के साथ अगर कोई भी इसे स्टोरेज रिंग के अंदर रखेगा तो इसमें अजीब सी आवाजें आएंगी, जिससे हर किसी को इसके बारे में पता भी चल सकता था, जिससे कोई भी इसके लिए किसी के ऊपर भी अटैक कर सकता था। हालांकि तभी बान लाओसेन जोयान को देखते हुए हड़बड़ाहट में कहता है, क्या ऐसा हो सकता है कि तुम एम्परर कल्टीवेशन लेवल तक पहुंच गए हो? Dragon beard azure spirit ginseng केवल एम्परर कल्टीवेशन लेवल के नीचे के लोगों के लिए यूजफुल है ताकि वो पीक लेवल पर पहुंचकर ब्रेक थ्रू कर सके। आपके लिए ये बेकार है। अगर आप ये मुझे देने को तैयार है तो इसके बदले में मैं आपको कुछ भी देने को तैयार हूँ।
तभी जॉन तुरंत ही कहता है, ठीक है, तुम बदले में क्या देना चाहते हो? इस टाइम पे जॉन के दिल में अपने लिए काफी स्ट्रेटजीज थी कि चाहे ये खुद के लिए हो, यूनर या काइलिन के लिए, उन सभी को एम्परर लेवल के पीक लेवल पर तो एक ना एक दिन तो पहुंचना ही था। साथ ही जॉन को एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर के लिए हार्ट फ्लेम बनने की भी समझ थी, क्योंकि जॉन को पता था जब तक वो एम्परर कल्टीवेशन लेवल पर ब्रेक थ्रू करना चाहते तो उसे हार्ट फ्लेम बनने का सामना करना होगा, जो कि सबसे खतरनाक चीज थी। और ये ड्रैगन बियर्ड एज्योर स्पिरिट जिनसेन से काफी यूजफुल था कि उसके लिए जोयान को कुछ चीजें मिल सके। तभी बान लाओसन कहता है, सौ million monarch crystal, low grade monarch art का एक स्क्रोल, इसके बारे में क्या ख्याल है? इस टाइम पे लैन बाओसेन को लग रहा होता है कि ये जो उसने ऑफर जोयान को दिया है इसे जोयान बिल्कुल भी रिजेक्ट नहीं कर पाएगा। साथ ही वो एक इविल कल्टीवेटर था और काफी इविल सेक्ट में उसने काम भी किया था। ये देखकर जोयान तुरंत ही हंसता है और कुछ सोचकर तुरंत ही कोई बैरियर को डिस्ट्रॉय करके जिनसेन को निकाल लेता है। इस टाइम पे 100 मिलियन मोनार्क क्रिस्टल काफी ज्यादा थे, क्योंकि जोयान ने इतने मोनार्क क्रिस्टल को इकट्ठा करने के लिए काफी एफर्ट किए थे। लेकिन अब सीन कुछ अलग था, क्योंकि कैपिटल ऑफ कैओस में अपनी पावर के साथ उसे कुछ छोटे मोटे ग्रुप्स के ऊपर अटैक करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी, इसलिए जोयान के पास मोनार्क क्रिस्टल प्राप्त करना अब काफी इजी हो गया था। जहां तक रही मोनार्क आर्ट, तो लो लेवल की मोनार्क आर्ट तो जोयान के लिए किसी भी मतलब की नहीं थी, क्योंकि प्रेजेंट टाइम पे जोयान फोर स्पिरिट एम्परर टेक्निक को कल्टीवेट कर रहा था, इसलिए जॉन को जो जरूरत थी वो थी हाई ग्रेड की मोनार्क आर्ट की, तो जॉन को इसकी भी फिक्र नहीं थी। इसलिए जॉन कहता है, इसके बारे में क्या ख्याल है, मैं इसके टुकड़े कर देता हूँ और एक टुकड़ा तुम्हें दे देता हूँ, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरी बात सुननी होगी। यूँ सुनकर बाओ लाओ बान लाओ सेन तुरंत ही चौंकते हुए कहता है, आप क्या कह रहे हैं? और तुरंत ही शक भरी नजरों से जॉन को देखता है। तभी जॉन कहता है, हालांकि अभी मैं डिटेल में कुछ भी नहीं जानता। और इसके बाद वो काफी सीरियस होते हुए किलिंग इंटेंट के साथ बान लाओ सेन की तरफ देखता है और तुरंत ही कहता है, अगर तुम इस पे एग्री होते हो तो मैं तुम्हें एक टुकड़ा दे दूंगा, और अगर तुम एग्री नहीं होते तो मैं इसे मैं तुम्हें केवल मार सकता हूँ, तो तुम बताओ तुम क्या चाहते हो। ये सुनकर बान लाओ सेन काफी ज्यादा डर जाता है और चुपचाप उदास तरीके से जॉन को देखते हुए काफी देर बाद कहता है, ठीक है, मैं तुम्हारी हर बात सुनूंगा, लेकिन तुम ये बिल्कुल भी मत सोचना कि तुम मुझे अपने तोप का चारा बना सकते हो, नहीं तो अगर मैं मर भी गया तो भी मैं तुम्हें आसानी से नहीं जाने दूंगा। जिसमें जॉन कहता है, बेशक, लेकिन अगर तुम ओबीडिएंट बनना चाहते हो तो तुम्हें आज ज्यादा से ज्यादा नॉलेज होनी चाहिए। किसी भी गिरी हुई हरकत के बारे में तुम्हें बिल्कुल भी नहीं सोचना चाहिए, वरना तुम जानते हो तुम्हारे साथ क्या हो सकता है। और इतना कहने के बाद जॉन तुरंत ही dragon beard azure speed ginseng को अपने पास रखता है और काफी स्पीड से आगे की तरफ बढ़ने लगता है। दूसरी तरफ बान लाओ सेन अब उसके पास कोई भी ऑप्शन नहीं था, इसीलिए बेचारा जो यान का पीछा करना स्टार्ट कर देता है। दूसरी तरफ यूनलो एकेडमी में heaven surmounting elder heaven pillar peak पे खड़े हुए दूर से सब कुछ देख रहे होते हैं और इसके बाद हंसते हुए ताली बजाते हुए कहते हैं, तो ट्रेजर हॉल खुल गया है और काफी सारे लोग हैं जो चले गए हैं, ऐसा लगता है कि देखने को एक अच्छा शो मिलने वाला है। तभी उनके बगल से रेड कलर के कपड़े पहने हुए एक एल्डर आते हैं जो कि प्रोफाउंड एल्डर थे और इन्होंने अभी अभी वेपन रिफाइन करना एंड किया था। वो भी उन्हीं के बगल में जाकर पालथी मार के बैठ जाते हैं और तुरंत ही कहते हैं, कैओस ब्लड क्लेव, आपने वास्तव में उस ट्रेजर को इतनी खतरनाक जगह पर छिपाया है, अगर वो सभी लोग मर जाते हैं तो क्या ये कुछ ज्यादा ही क्रुएल्टी नहीं हो जाएगी? और ऐसा कहते हुए प्रोफाउंड एल्डर सरमाउंटिंग एल्डर की तरफ देखते हैं। तभी सरमाउंटिंग एल्डर कहते हैं, मुझे नहीं लगता है कि ऐसा कुछ होगा, हालांकि वो जगह खतरनाक है लेकिन लोग भी नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं है।
तभी जो यार रेत के घरों को क्रॉस करते हुए काफी स्पीड से आगे की तरफ बढ़ रहा होता है कि तभी जॉन को अचानक कुछ रेड कलर की चीज अपने बगल से जाती हुई दिखाई देती है। तो जॉन कहता है वो क्या चीज है? और उसके बाद जॉन देख सकता था एक जायंट पाइथन को, जो कि मैदान में गेट को बंद करके खड़ा हुआ होता है और दर्जनों लोगों को रोक रहा होता है। साथ ही इस पाइथन के नाइन हेड होते हैं। साथ ही ये काफी क्रूअल फेस इंप्रेशन रखे हुए होता है। इसकी जो गर्दन होती है वो स्प्रिंग की तरह लग रही होती है। इसके मुंह की जीभ आग उगल रही होती है और दांत काफी साफ होते हैं। यहाँ तक कि एक मोनार्च एम्परर लेवल का वॉरियर अपनी लापरवाही के कारण बेचारे के दो टुकड़े हो चुके होते हैं इस हेवनली बीस्ट के हाथों। तभी जॉन कहता है ये हेवनली बीस्ट तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मैं इससे किसी भी और को फील नहीं कर पा रहा हूँ। क्या ये एक पपेट हो सकता है? और इसके बाद जॉन उस जायंट पाइथन को देखता है जो कि नीचे तैर रहा होता है और उसकी स्पीड काफी खतरनाक लग रही थी। साथ ही इस जगह को देखकर ऐसा लग रहा था कि इन सभी लोगों ने इस जायंट पाइथन के साथ फाइट करने की कोशिश की थी, क्योंकि जमीन में कुछ लाशें पड़ी हुई होती हैं, लेकिन जायंट पाइथन को बिल्कुल भी चोटें नहीं आई थी। तभी भीड़ में सभी लोग चिल्लाते हुए कहते हैं इस बीस्ट की स्किन इतनी ज्यादा हार्ड कैसे हो सकती है? व्हाट द हेल, इसकी बॉडी में किसी भी टाइप का अटैक इसे चोट नहीं पहुंचा पा रहा, क्या इसे दर्द नहीं होता? इस टाइम पे सभी लोग काफी गुस्से में आ गए होते हैं और उन सभी के हाथों में उनके स्पिरिट वेपन्स होते हैं जिन्हें काफी हाई क्वालिटी के मेटल और इंग्रेडिएंट से रिफाइन किया गया था, फिर भी वो इसे कोई भी चोट नहीं पहुंचा पा रहे होते। तभी एक पतला दुबला आदमी कहता है माय लॉर्ड, मुझे उम्मीद है कि आप मेरी मदद कर सकते हैं। और इसके बाद वो एक हाथ अपने सामने किसी की तरफ जोड़ता है। तभी उसकी बात को सुनकर जोयन तुरंत ही उस डायरेक्शन पे देखता है तो जॉन फील कर सकता था एक पावरफुल ऑरे को। जॉन ने फील किया था ये ऑरा एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर का है। तभी वो बंदा कहता है फ्रेंड, अगर हम अभी अटैक नहीं करते तो हमारे सभी लोग मारे जाएंगे, तो फिर आप किस बात पे हिचकिचा रहे हैं? उस पर्सन की आवाज को सुनकर जोयन तुरंत ही दूसरी डायरेक्शन पे देखता है तो वहां से भी एक आवाज आती है, क्योंकि ये मामला है तो चलो एक साथ अटैक करते हैं। जो कोई भी छिपकर अटैक करने की हिम्मत करेगा उसे इस ओल्ड मैन के हाथों मरना होगा। तभी सभी लोग कहते हैं हम एल्डर सॉन्ग की बात सुनेंगे। जिसके बाद एक पर्सन वहां पे तुरंत ही काफी पावरफुल तरीके से अपेयर होता है। तभी पहला एम्परर कल्टीवेशन लेवल का बंदा जो कि बोल चुका था वो कहता है मुझे लगता है ये कोई फॉर्मेशन होनी चाहिए जो काफी लॉन्ग टाइम पहले यूज की गई थी। मुझे इसकी इतनी ज्यादा पावरफुल होने की उम्मीद नहीं थी। वास्तव में एशियंट लोगों के पास काफी नॉलेज था जो कि आज के लोगों को क्रॉस कर चुका है। साथ ही पहला एम्परर कल्टीवेशन लेवल का बंदा हाफ एजेड मैन होता है जिसके सिर पे सफेद दाग थे और इसने पर्पल कलर के कपड़े पहने हुए होते हैं जिसमें वो काफी खूबसूरत लग रहा होता है और ऐसा लग रहा होता है जैसे कोई ये हाई पोजीशन का बंदा हो। साथ ही बान लाओ सेन की मदद से जॉन को इसका नाम भी पता चल गया था और इसका नाम था युआन टोंग टियान, जो कि प्रोफाउंड सावरेन सेक्ट के हाई पोजीशन में था। और इसके साथ ही साथ उन्होंने किसी अननोन रीजन के कारण प्रोफाउंड सावरेन सेक्ट को छोड़ दिया था और वर्तमान में वो कैपिटल ऑफ कैओस में सबसे बड़ी ट्रेडिंग कंपनी के मैनेजमेंट में थे और काफी पॉपुलर भी थे। तभी ग्रीन कलर के कपड़े पहने हुए एक लड़की तुरंत ही लेफ्ट राइट मुड़ते हुए एक प्यारी सी स्माइल करते हुए कहती है बिग ब्रदर युआन, आप सच में एक ग्रेट पर्सन कहलाने लायक है जिसने प्रोफाउंड एम्परर को फॉलो किया था और इस तरीके की चीजों के बारे में भी आप जानते हैं। वाह। और इस टाइम पे ये काफी चुलबुली दिखाई दे रही होती है। तभी एल्डर सॉन्ग जो कि आए हुए थे वो तुरंत ही कहते बकवास मत करो, चलो अटैक करते हैं। और एल्डर साउ के चेहरे पे हल्की सी झुर्रियाँ होती हैं और वो उस लड़की के वर्ड्स को पूरी तरीके से इग्नोर कर देते हैं और उनकी बात को सुनते ही सभी लोग तुरंत ही अपने अपने पावरफुल अटैक को रेडी करते हुए नाइन हेडेड पाइथन के ऊपर अटैक करने लगते हैं। तभी युआन टोंगटियान तुरंत ही कहते हैं, इस तरीके की फॉर्मेशंस में जो एनर्जी होती है वो एनर्जी कोर से मिल रही होती है और जब तक हम एनर्जी कोर्स को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं हम इसे भी डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तभी जॉन जो दूर खड़ा हुआ होता है तुरंत ही कहता है एनर्जी कोर, जिसके बाद जॉन फॉर्मेशन को समझ जाता है कि इसे कोर ही एनर्जी दे रहे होंगे और इसीलिए उसे इस बीस्ट के अंदर का ऑरा फील नहीं हो रहा था। तभी नाइन ड्रैगन पर अटैक करने वाले चार एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर्स को देखते हुए जुआन तुरंत ही एक पीछे की जगह पर आ जाता है और जो से बात करना शुरू कर देता है। साथ ही जॉन को पता था कि फॉर्मेशंस को ओरिजिन क्वी को ऑब्जर्व करने के लिए भी एक तरीके से यूज किया जा सकता था और एशियन टाइम पे कई ऐसे लोग भी थे जो कि किसी अननोन रीजन के कारण कल्टीवेशन नहीं कर पाते थे, इसीलिए उसने मैकेनिकल क्रिएशन, मतलब ये फॉर्मेशन का ही रूप है, मैकेनिकल क्रिएशन नामक पपेट को एक वेपन के तौर पर रिफाइन करना स्टार्ट कर दिया था, जिसमें एक स्पेशल एबिलिटी होती थी। साथ ही मैकेनिकल क्रिएशन को कंट्रोल करने के लिए और इस टाइप के वेपन को पावर देने के लिए इनमें कुछ आउटर चीजों का भी यूज करना पड़ता था, इसीलिए ये ज्यादा टाइम तक सर्वाइव नहीं कर पाई थी और धीरे धीरे विलुप्त हो गई थी। तभी जो यो कहता है प्रेजेंट टाइम पे मामू मुझे लगता भी नहीं है कि कोई भी सेक्ट शायद इनको यूज भी करता हो। ये सुनकर जॉन तुरंत ही अपना सिर हिलाता है, जिसके बाद जॉन कहता है आउटर चीजों पे डिपेंड होना इससे काम बिल्कुल भी नहीं चलेगा। आखिरकार मैकेनिकल क्रिएशन एक एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर के बराबर होती थी, हालांकि ये सिर्फ एक पपेट थी, यह ये अभी भी काफी ज्यादा वीक थी। और क्योंकि चार एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर ने एक साथ अटैक करना स्टार्ट कर दिया था तो कोई भी नहीं जानता था कि अब इस बीस्ट को डिस्ट्रॉय होने में कितना टाइम लगने वाला है। तभी जियो यो कहता मामू मुझे लगता है काफी लॉन्ग टाइम बर्बाद हो चुका है और अब एनर्जी कोर्स के अंदर ज्यादा एनर्जी नहीं होगी। साथ ही इन लोगों के एफर्ट्स को देखते हुए तो मुझे लगता है हम केवल मुश्किल से ही इसे बंदे के साथ लड़ सकते थे। तभी ग्रीन कलर की लड़की जो कि फाइट कर रही होती तुरंत कहती है इसे मारने में वास्तव में हमें काफी मेहनत करनी पड़ रही है और इस टाइम पे इस बीस्ट को मार दिया होता है उन लोगों ने मिलकर। तभी वान टोंगटियान तुरंत ही कहता है लेट्स गो, क्योंकि उसने देखा था कि इस नाइन हेडेड पाइथन के मरने के बाद सामने का रास्ता ओपन हो गया था जो कि एक ब्रिज की तरह दिखाई दे रहा होता है और यह आयरन ब्रिज होता है जो कि पूरे ही डार्क डीप एबिस में फैला हुआ होता है और इसका एंडिंग पॉइंट तो दिखाई तक नहीं दे रहा होता। जिसके बाद चारों एम्परर कल्टीवेशन लेवल के बाद तुरंत ही स्पीड के साथ साइंस वहां से निकल जाते हैं और उन्हें उन्हें जाता हुआ देखकर कुछ एम्परर मोनार्च एम्परर लेवल के वॉरियर भी तुरंत ही आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। तभी जॉन के दिमाग में एक आवाज आती है, जो यान नीचे जाने के चांस को यूज करो, साथ ही इस मैकेनिकल क्रिएशन को भी इकट्ठा करो और उसे ठीक से देखो कि आखिरकार ये है क्या, चलो जल्दी करो। जो यो की एक्साइटेड आवाज को सुनकर जो यान भी एक्साइटेड हो जाता है और डीप एबिस की तरफ देखता है जहाँ पे हल्की सी भी लाइट नहीं थी, पूरा पिन ड्रॉप अंधेरा होता है और किसी को भी नहीं पता था कि इस अंधेरे के आगे क्या होगा, कितनी खतरनाक जगह होगी। हालांकि जब जॉन देखता कि बहुत कम ही लोग बचे हैं और काफी सारे लोग आगे चले गए तो जॉन तुरंत ही बान लाओ सेन की तरफ देखता है। ये देखकर बान लाओ सेन तुरंत ही कहता है नहीं मैं नीचे नहीं जाने वाला, कौन जानता है कि नीचे क्या खतरा होगा। इस टाइम पे बेचारे ने अंदाजा लगा लिया था कि जो यान क्या सोच रहा है। तभी जॉन कहता मैंने तुम्हें नीचे जाने देने की स्ट्रेटजी नहीं बनाई है, तुम केवल यहाँ पे खड़े रहकर पहरेदारी करो, अगर तुम अकेले नीचे आते हो तो ड्रैगन बियर्ड एज्योर स्प्रेड जिनसेन के बारे में मत सोचना, भूल जाना।
और इसके बाद जॉन तुरंत ही बिना कुछ कहे एबिस की तरफ दौड़ पड़ता है और जॉन की अचानक हरकत को देखकर बान लाओसेन चौंक जाता है और उस डायरेक्शन पे देखता है जहाँ पे जॉन एक फ्लैश की तरह गायब हो गया था। और इसके बाद बेचारे के आसपास कोई भी नहीं होता। जिसके बाद ओरिजिन कुई के प्रोटेक्शन में जोयान नीचे की तरफ कूद तो जाता है, लेकिन हवा में वो बहुत देर तक उड़ रहा होता है, लेकिन उसे नीचे जाने तक और नीचे पहुंचने में काफी टाइम लग रहा होता है। साथ ही क्रिम्सन गोल्डन फ्लेम जॉन की आंखों में साइन हो रही थी, जिससे जॉन आसपास हर एक चीज को साफ साफ देख सकता था। यहाँ पे पिन ड्रॉप डेथ साइलेंट होता है, आसपास कुछ चट्टाने होती हैं और कुछ ट्रीज लगे हुए होते हैं। आई मीन ट्रीज की तरह लाइन से असेंबल होती हैं। हालांकि काफी देर बाद आखिरकार जॉन जमीन पर आ जाता है और तुरंत ही अपनी ओरिजिन कुई को एक्टिवेट कर लेता है किसी भी टाइम पे अटैक करने के लिए।
जमीन पर पहुंचने के बाद जॉन देख सकता था कि नाइन हेडेड पाइथन के सिर यहाँ वहाँ डले हुए थे, जैसे जमीन में काफी बड़े बड़े गड्ढे बन गए होते हैं। तभी जोयो जोयान के कंधे पर आ जाता है और तुरंत ही कहता है, अजीब बात है, क्या ये उसी जगह से आई है? तभी जोयान उस जायंट पाइथन की डेड बॉडी को देखता है। जॉन ने देखा था सिर तो कटा हुआ है लेकिन ब्लड के कोई भी निशान नहीं होते, ना ही लाइफ पावर का कोई भी निशान था। तभी जोयान अपनी स्टोरेज में पूरे के पूरे बीस्ट की डेड बॉडी को डाल लेता है। जिसके बाद जोयान अपने चारों तरफ देखता है तो उसके दिल में काफी सारी चीजें चल रही होती हैं। तभी जोयो कहता है, मामू मुझे अब शक हो रहा है, मुझे नहीं लगता कि यह जगह वास्तव में हेवन सरमाउंटिंग एल्डर ने बनाई है। वो वास्तव में ऐसी जगह को कैसे बना सकता है? मामू कुछ तो गड़बड़ है। जिस पे जॉन भी अपना सिर हिला देता है, क्योंकि उसे भी विश्वास नहीं हो रहा था कि हेवन सरमाउंटिंग एल्डर वास्तव में ऐसी किसी जगह को बनाएगा। तभी जॉन कहता है, मुझे नहीं पता कि ये एविस कितना ज्यादा लंबा है और अगर हम ऐसे ही ढूंढते रहे तो ये भूसे के ढेर में सुई ढूंढने जैसा हो जाएगा। हम ऊपर से स्टार्ट क्यों नहीं करते? और काफी देर तक ऐसे ही चलने के बाद जोयान तुरंत ही जोयो से कहता है, क्योंकि उसे हेवनली फिस्ट अटैक हर, हर हाल में चाहिए था। तभी जोयो कहता है, कोई बात नहीं, वैसे भी हम इस जगह के बारे में पहले ही पता लगा चुके हैं, तो चलो जैसा तुम्हें अच्छा लगता है वैसा ही करते हैं। तभी जॉन कहता है लेट्स गो। इसके बाद जोयान तुरंत ही काफी फास्ट स्पीड के साथ आसमान में उड़ जाता है और जॉन ने जहाँ पे पैर रखा था वहां की जगह अचानक से धंस जाती है और ऐसा फील होता है नीचे जैसे कि कुछ आवाजें आ रही हो, जिससे जॉन एक पल के लिए चौंक जाता है और एक बार फिर से जमीन में आ जाता है। जिसके बाद जॉन तुरंत ही अपने पाम अटैक से उस जमीन पर अटैक करता है तो वहां से लाइट्स निकलने लगती हैं। तभी जॉन कहता है यहाँ नीचे कुछ है और अचानक ही उसकी हार्ट बीट ही रुक जाती है। जिसके बाद वो अपने दिल को शांत करता है और तुरंत ही वहां पे एक होल करता है जिससे एक आदमी इंटर हो सकता था। और इस टाइम पे इस डीप डार्कनेस के अंदर वो लाइट अलग ही दिखाई दे रही होती है। जिसके बाद जोयान की बॉडी में उसकी crimson golden emperor flame appear हो जाती है, जो जियान को चारों तरफ से कवर कर लेती है। और इसके बाद जोयान जोयो को देखता है और बिना कुछ सोचे हुए सीधा ही उस होल के अंदर एंटर हो जाता है। और अगले ही पल काफी स्पीड के साथ जियान जमीन में आकर गिरता है तो काफी अलर्ट तरीके से यहाँ वहाँ देखता है तो ये काफी छोटा सा घर होता है जो एक लाइट से जगमगा रहा होता है। साथ ही लकड़ी की अलमारियां होती है जो किताबों से भरी हुई होती है और ये जगह इतनी छोटी होती है कि केवल एक ही पर्सन यहाँ पे रुक सकता था। साथ ही जॉन यहाँ पे एक अननोन सा प्रेशर भी फील करता है। तभी जॉन कहता है ये है और दंग रह जाता है, क्योंकि इस एबिस के नीचे जॉन को इसकी उम्मीद नहीं थी। जिसके बाद अपने आसपास इतनी सारी किताबों को देखकर जॉन थोड़ा सा हिचकिचाता है और जैसे ही जोयान बुक्स को टच करने वाला होता है कि तभी अचानक से हवा में एक फ्लक्चुएशन होता है और सारी की सारी बुक्स राख में बदल कर गायब हो जाती हैं। ये देखकर जॉन काफी ज्यादा शौक होता है, जिसके बाद जोयान एक इडियट सी स्माइल करते हुए कहता है, वास्तव में इन किताबों को काफी लॉन्ग टाइम से इस जगह पर रखा गया था और ये बस हल्के से फ्लक्चुएशन के कारण ही धूल में बदल गई। और इसके बाद जॉन हेल्पलेस तरीके से बाहर निकलने ही वाला था कि तभी जोयो कहता है, मामू अभी एक किताब बाकी है। और इसके बाद वो उस राख के ढेर में देखता है और नीचे इशारा करता है। तभी जॉन जल्दी से उस डायरेक्शन पे देखता है तो उसे व्हाइट राख के नीचे एक किताब का कोना हल्का सा दिखाई देता है और अगर कोई ध्यान से नहीं देखता तो वो तो वास्तव में इसे इग्नोर करके निकल जाता। जिसके बाद ओरिजिन की जोयान के हाथ में अपेयर होती है और जॉन काफी अलर्ट तरीके से उसे निकालता है। तो इस बुक के जो पेजेस होते हैं वो हल्का सा पीले रंग के हो गए होते हैं, लेकिन इनके अंदर की नॉलेज को काफी अच्छी तरीके से स्टेबल करके रखा गया था। जिसके बाद जॉन एक एक करके इस बुक को पलटता है तो उसे पता चलता है कि जैसे ये कोई नई किताब हो। जिसके बाद जॉन उसमें रीड करता है मैकेनिकल क्रिएशन टेक्निक और कवर के ऊपर के तीन वर्ड पर के जॉन दंग रह जाता है और उसके दिमाग में तुरंत ही नाइन जायंट ड्रैगन की इमेज आ जाती है। जिसके बाद जॉन कहता है क्या ये उसी टेक्निक से रिलेटेड हो सकता है। दूसरी तरफ जोयो वो भी काफी इंटरेस्टेड तरीके से इसे देख रहा होता है और इस टाइम पे जोयो भी काफी क्यूरियस दिखाई दे रहा होता है। जिसके बाद जोयान ध्यान से उस बुक को देखता है तो इसमें एक भी वर्ड नहीं था, केवल एक मैप था जो कि जोयान के पल्ले ही नहीं पड़ रहा होता। साथ ही उसमें एक हल्का सा प्रिंट होता है, लेकिन ये अननोन होता है कि आखिरकार ये किस जगह पर है। तभी जोयान हंसते हुए कहता है ये क्या चीज है, क्या ये किसी ट्रेजर का नक्शा है? जिसके बाद जॉन कहता है ये किस बेवकूफ ने बनाया है, इसे तो रीड ही नहीं किया जा सकता, इसमें केवल कुछ मार्क है और इन मार्क्स को फॉलो कैसे करें। जिसके बाद जोयान तुरंत ही दूसरे पेज को पलटता है, जिसके बाद जॉन उस पेज को रीड करते हुए फिर से चौंक जाता है क्योंकि काफी बोल्ड कैलीग्राफी में कुछ गंदे से वर्ड लिखे हुए होते हैं और जॉन ऐसे रिएक्ट करता है जैसे कि उसे एक भी वर्ड समझ में ना आया हो। जिसपे जॉन कहता है आखिरकार ये क्या बवासीर है। और कुछ पेजेस पलटने के बाद जॉन तुरंत ही कहता है ये तंत्र मंत्र ये मेरे पल्ले क्यों नहीं पड़ रहे। जॉन ने देखा था कि हर पन्ने में कुछ बिखरे हुए वर्ड थे और वो नहीं जानता था कि इनका मतलब क्या है। तभी आखिरी पेज को पलटने के बाद हमेशा की तरह सेम रिएक्शन देता है और इससे पहले कि जोयान कुछ रिएक्ट कर पाता कि तुरंत ही एक खतरनाक किलिंग इंटेंट ऑरा चारों तरफ फैल जाता है और जोयान इसे डॉच ही नहीं कर पाता और तुरंत ही ये उसके दिमाग की तरफ अटैक कर देती है, जिससे जॉन को काफी ज्यादा पेन होने लगता है। यहाँ तक कि जॉन तो चक्कर खाकर जमीन पे गिर पड़ा था। ये देखकर जोयो का चेहरा तो डर के मारे पीला पड़ जाता है और वो तुरंत ही कहता है जोयान। और इसके बाद वो जल्दी से उस बुक को देखता है, लेकिन उसे उस बुक में कुछ भी नहीं मिलता, इसलिए जोयो तुरंत ही कहता है आखिरकार चल क्या रहा है। और इस टाइम पे जोयान को लेटा हुआ देखकर वो और भी ज्यादा टेंशन में आ जाता है और अपनी ओरिजिन को जॉन की बॉडी के अंदर ट्रांसफर करने लगता है। जब उसे फील होता है कि जॉन की बॉडी में तो सब कुछ नॉर्मल है, तो वो आखिरकार थोड़ा सा रिलैक्स फील करते हुए काफी शक की भरी नजरों से आसपास देखने लगता है और तुरंत ही कहता है आखिरकार ये हो क्या रहा है। दूसरी तरफ जोयान अपनी आंखें खोलता है तो उसे इनफाइनाइट डार्कनेस दिखाई देती है, जिसपे जॉन तुरंत ही कहता है क्या ये कौन सी जगह है। इस टाइम पे जॉन को नहीं पता था कि वो कहाँ आ गया था और जॉन को ऐसा फील होता है जैसे उसकी बॉडी की सारी ताकत गायब हो गई हो, यहाँ तक कि जॉन कोई भी पावर को यूज नहीं कर पा रहा होता।
जिसमें जॉन अपनी आंखें बंद करके याद करता है कि आखिरकार हुआ क्या था, जिसके बाद उसे याद आता है कि वो तो उस बुक के किलिंग इंटेंट ऑरे से बेहोश हो गया था, जिसके अंदर काफी खतरनाक स्पिरिचुअल पावर और डेंजरस ऑरा था। जिसके बाद जॉन कहता है नहीं मैं नहीं मर सकता, मैं नहीं मर सकता, ये मैं नहीं हूँ। और जॉन अचानक से चीखने लगता है, जिससे उस पूरे ही जगह पर अचानक से तेज आवाज गूंजने लगती है। तभी एक आवाज आती है, ये कौन हल्ला कर रहा है, मरने के बाद तो कम से कम चैन से सोने दो। इस आवाज को सुनकर जॉन तुरंत ही अलर्ट हो जाता है
और अपने चारों तरफ देखने लगता है, जिसके बाद अचानक से तेज ब्रीथ की आवाज आती है और कुछ ही सांसों के बाद एक व्हाइट बालों वाला बंदा जोयान की नजरों के सामने आता है, जो काफी फटेहाल होता है। जिसके बाद जोयान उस व्हाइट बंदे को देखता है तो अचानक ही उसकी आंखें पुतलियों जैसी सिकुड़ जाती हैं। इसके बाद जोयान देखता है कि इस बंदे के कपड़े खून से लथपथ थे, इसके एक हाथ में तो बिल्कुल पावर ही नहीं होती, जिससे जोयान उसकी हार्ट बीट अचानक से काफी ज्यादा फास्ट हो जाती है, क्योंकि इस बंदे के ऑरे को फील करके जोयान को ऐसा फील हुआ था जैसे वो ग्रेट एल्डर का सामना कर रहा हो। यहाँ तक कि हेवन सरमाउंटिंग एल्डर और बाकी लोगों से भी जोयान ने ऐसा कभी फील नहीं किया था। जिसके बाद जोयान कहता है तुम कौन हो और तुम क्या कहना चाहते हो, जिसमें वो बंदा अचानक से हंसते हुए कहता है इस दुनिया में कोई भी मुझ पर विश्वास नहीं करता, इसीलिए मैं किसी से क्यों कहूँ कि वो मुझ पर विश्वास करे। और ऐसा कहते हुए व्हाइट पर्सन अचानक से उदास हो जाता है, जिसके बाद वो हवा में कूदते हुए तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है मैं दुनिया में शांति लाना चाहता हूँ, तो क्या हुआ अगर मेरे पास पापियों का खून है, क्योंकि मैं पहले ही जगह पर आ गया हूँ तो जितना पॉसिबल हो उतने लोगों को मारने में अब कोई भी बुराई नहीं है। और ऐसा कहते हुए ये काफी तेज तेज से चिल्ला रहा होता है और उसकी वजह से काफी ज्यादा प्रेशर रिलीज हो रहा होता है। और इससे पहले कि जॉन कुछ कह पाता, वो व्हाइट कलर के कपड़े पहने हुआ पर्सन अपनी नजरों को घुमाता है और थकी हुई नजरों से और किलिंग इंटेंट ऑरे को शो करता है। और इसके बाद उसकी दोनों फिंगर्स एक साथ मिलती हैं और जो यान की तरफ इशारा करती है, जिससे ऐसा फील होता है जैसे कोई इनविजिबल श्राउड एयर से ट्रेवल करते हुए जो यान की तरफ बढ़ रही हो। ये देखकर तो जॉन दंग रह जाता है, क्योंकि उसकी बॉडी में कोई भी पावर नहीं थी और उसे चक्कर आ रहे होते हैं। साथ ही वो स्पेस में हल्के से फ्लक्चुएशन को फील कर सकता था। हालांकि तभी वो श्राउड जोयान के फोरहेड के बीचों बीच घुस जाती है, जिससे जॉन काफी दंग रह जाता है, क्योंकि वो केवल स्पेस में फ्लक्चुएशन फील कर सकता था और उसे कुछ भी नहीं हुआ था। तभी अचानक किलिंग इंटेंट ऑरा गायब हो जाता है और वो एल्डर पावरलेस होकर जमीन पे गिर जाता है, जिसके बाद वो चिल्लाने लगता है नहीं, मैंने ये सब इस दुनिया की शांति के लिए किया है, फिर मुझे पापियों के ब्लड की प्रतिष्ठा को क्यों बर्दाश्त करना पड़ रहा है, मैं, मैं इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकता। और अपने हाथों को और चेहरे को ढक लेता है। तभी ये देखकर जॉन थोड़ी देर चुप रहता है और इसके बाद व्हाइट कलर के कपड़े पहने हुए बंदे को कराहते हुए देखता है तो सरप्राइज होता है, क्योंकि जॉन को उसका एक भी वर्ड समझ में नहीं आ रहा था, जिससे जॉन थोड़ा सा शांत तरीके से आगे बढ़ता है, क्योंकि जॉन ने पहले ही समझ लिया था ये केवल उसके माइंड के अंदर क्रिएट हुआ हुआ एक एल्यूजनरी रियलम है जिसने उसके मन को एल्यूजन में डाल दिया है। अगर इस जगह पर उसकी बॉडी हल्का सा भी इफेक्टिव होती है तो उसकी ओरिजिनल बॉडी पे भी इसका काफी बेकार इफेक्ट पड़ेगा। इसलिए जॉन तुरंत ही कहता है एल्डर, और इसके बाद जॉन उन्हें ग्रीट करता है और वो बंदा जब जॉन की आवाज सुनता है तो उसकी बॉडी अचानक से कांपने लगती है और वो जोयान को देखता है। हालांकि ये बंदा काफी खराब स्थिति में था, फिर भी उसके अंदर जो बॉडी से ऑरा रिलीज हो रहा होता है काफी पावरफुल था। उसकी आंखें पूरी तरीके से रेड होती हैं और चेहरा काफी झुर्रियोंदार हो गया होता है। तभी अला तभी अगले ही मोमेंट उस बंदे की आंखें धीरे धीरे नॉर्मल होने लगती है और वो पालथी मारकर बैठ जाता है और इसके बाद अपने माथे पर हाथ रखता है, जिसके बाद वो कहता है, क्या किस्मत की बात है, अभी भी कोई है जो अंदर आ सकता है। ऐसा लगता है कि जैसे गुबू को पहले ही डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। तभी गुबू जैसे ये दो वर्ड जो यान सुनता है तो उसका दिल तो कांपने लगता है और वो एक झटके के साथ इस आदमी को देखता है कि इन दोनों के बीच में आखिरकार क्या रिलेशन है। तभी एल्डर कहते हैं, बच्चे जब तुम अंदर आए तो क्या कुछ अबनॉर्मल हुआ था? और वो काफी उम्मीद से जॉन को देख रहा होता है। तभी जॉन एक पल के लिए हिचकिचाते हुए उन्हें सब कुछ बता देता है नाइन हेडेड ड्रैगन के बारे में भी। तभी वो बंदा कहता है, इस चीज को मैंने बस अचानक ही बना दिया था, ये वास्तव में आज भी क्रिएट थी। और ऐसा कहते हुए एल्डर अचानक से स्माइल करने लगते हैं। तभी जॉन कहता है, मैं सरप्राइज हूँ कि एल्डर कौन है और उन्होंने आखिरकार ऐसा क्यों किया था। साथ ही जॉन समझ गया था क्योंकि ये बंदा गुबू का नाम जानता है तो इसे एशियन टाइम का पर्सन होना चाहिए जो कि काफी पावरफुल और प्राउडफुल बंदा रहा होगा और शायद गुबू के कारण ही उसकी डेथ हुई होगी। तभी जॉन की बात सुनते ही व्हाइट कलर के कपड़े पहने हुए एल्डर के फेस इंप्रेशन अचानक से चेंज हो जाते हैं और वो अपनी पुरानी यादों को याद करने लगता है, जिसके बाद काफी देर बाद वो कहता है, मेरा नाम जुओ तियान लिंग है। तभी जॉन कहता है, जुओ तियान लिंग, और अचानक से इस नाम को याद करता है और एम्बेरस होते हुए स्माइल करते हुए कुछ नहीं कहता। तभी जो तियान लिंग अचानक से कहता है, आप कहाँ से आए हैं? तभी जॉन कहता है, मैं कैयोस ब्लड क्लिफ के नीचे से आया हूँ। तभी जो तियान लिंग कहते हैं, क्या आप कैयोस कैपिटल के रहने वाले हो? और ऐसा कहते हुए वो जाने में हंसने लगता है, जिसमें जॉन तुरंत ही अपना सिर हिला देता है। तो जो तियानलिंग तुरंत ही कहते हैं, कैयोस ब्लड क्लिफ, मेरा बैड लक है कि मैंने मरने से पहले इसको अपने कानों से नहीं सुना था। जिसके बाद जो तियानलिंग जोयान की तरफ देखते हुए कहते हैं, बच्चे क्या आप जानते हो कैयोस ब्लड क्लिफ किसे कहते हैं? जिसपे जॉन थोड़ा सा चौंक जाता है। इसके बाद जॉन कहता है, नहीं मैंने इसके बारे में कभी भी नहीं सुना। ये सुनकर तो जो तियानलिंग तुरंत ही कहते हैं, अच्छा बच्चे तुम थोड़ा सा बेवकूफ हो, तुमने इसके बारे में कभी नहीं सुना। तो इसके बाद वो खुश होते हुए कहते हैं, ठीक है मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ, इसे सिनफुल ब्लड क्लिफ कहा जाता था या इविल ब्लड क्लिफ। ये सुनकर तो जॉन काफी ज्यादा शौक हो जाता है क्योंकि उसे याद था जो तियानलिंग भी कुछ टाइम पहले खुद को सिनफुल यानी पापी कह रहे होते हैं। तो जॉन तुरंत ही सोचता है कि क्या ऐसा हो सकता है कि इसके बीच में इनका कोई रिलेशन हो। तभी जो तियानलिंग तुरंत ही कहते हैं, क्या हुआ छोटे साथी, क्या तुम एक एक्साइटेड हो रहे हो? और एक स्माइल के साथ जो यान को देखते हैं और उनका मूड भी अब काफी बेहतर हो गया था। तो यान तुरंत ही अपना सिर हिला देता है। तभी वो कहते हैं, ठीक है, कई साल हो गए मैंने किसी से बात नहीं की, आज तुम सच में काफी लकी हो कि तुम मेरी स्लॉट कुई के नीचे नहीं मरे, इसे लकी माना जा सकता है, मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। उनकी बात को सुनकर जॉन थोड़ा सा चौंक जाता है, लेकिन उनकी बात को सुनने के लिए जॉन काफी क्यूरियस भी था। जिसके बाद वो कहते हैं, अभी जो मैं पागलों की तरह हरकत कर रहा था वो इसलिए था क्योंकि मुझे मेंटली कंट्रोल किया जा रहा था। हालांकि आपको इसके बारे में ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं थी क्योंकि ये तब की बात है जब मैं जीवित था। ये सुनकर जॉन अपना सिर हिलाता है और कुछ नहीं कहता। तब जो तियानलिंग कहते हैं, गुबू के बाद अब तक कितना टाइम हो गया है? तभी जॉन कहता है, एक लाख साल के ऊपर। जॉन कंफर्म नहीं था इसीलिए वो लगभग कह देता है। तभी जो तियानलिंग तुरंत ही कहते हैं, ओह इतना लंबा समय हो गया क्या, और काफी शॉकिंग फेस इंप्रेशन दिखाते हैं। तभी जोयान भी अचानक से शौक होते हुए अपने सामने के बंदे को देखता है और सोचता है कि इसके पास किस तरीके की पावर रही होगी और क्या ऐसा हो सकता है कि यह बंदा फ्लेम लॉर्ड से भी पुराना बंदा हो। जॉन को याद था कि फ्लेम लॉर्ड उनका लास्ट लाइफ आइकन एल्यूजनरी स्पिरिट स्पेस के अंदर था और जो तियानलिंग नाम के इस पर्सन ने वास्तव में अपनी लाइफ की स्पिरिट को यहाँ पे छोड़ा था। तभी जियो तियानलिंग जो तियानलिंग तुरंत ही कहते हैं, मैं जिस टाइम पे पैदा हुआ था उसे वो टाइम कहा जाता था जहाँ पे केवल हीरोज ही पैदा होते थे और काफी पावरफुल हुआ करते थे। साथ ही सभी के लिए आपस में एक दूसरे की वर्चस्व के लिए फाइट हो रही होती है और इसीलिए सबको अपनी पावर बढ़ाने में ज्यादा से ज्यादा फोकस किया करता था। हालांकि ठीक इसी वजह से मेरी पावर भी काफी बढ़ गई थी और अगर मैं प्योरली कहूँ तो उस टाइम पे मैं झुओ तियानलिंग ग्रेट वर्ल्ड में एक मॉन्स्टर था या कि जाइंट। और इस थॉट के लिए कि मेरी लाइफ के क्लस्टर को इतने लॉन्ग टाइम तक रखा जा सकता है, इससे ये भी पता चलता है कि एक सुप्रीम सेंट लेवल की पावर थी। इससे जो यान भी इस बात पे तुरंत ही विश्वास कर लेता है और अपना सिर हिलाता है। तभी एल्डर कहते हैं, जब मैंने इस ग्रेट वर्ल्ड में कदम रखा तब मैं काफी यंग था और तुनक मिजाजी था और किसी को भी नाराज करने से पहले बिल्कुल भी नहीं डरता था। हालांकि काफी सारे पर्सन्स ने एक बार मुझे घेर कर सेंट हेवन रियलम तक पीछा किया था, लेकिन किस्मत से मैं बच गया था। और वो ऐसे लोग नहीं थे जिनके हाथों से कोई बचकर निकल सके, लेकिन फिर भी हमसे बेहतर कोई ना कोई हमेशा होता है। मैं इस चीज को भी समझ गया था, जिसके बाद मैंने धीरे धीरे खुद को कंट्रोल करना भी सीखा और मेरी पावर भी काफी स्पीड से बढ़ी थी। मैंने कई फ्रेंड बनाए और उनमें से एक वो है जिसे मैं जानता हूँ अपनी पूरी लाइफ में। और ऐसा कहते हुए ज्योतियान काफी सॉफ्टली स्माइल करते हैं। तभी जॉन चुपके से शौक होते हुए यही सोचता है कि आखिरकार इतने पावरफुल पर्सन का फ्रेंड कितना पावरफुल होगा। तभी ज्योतियान अचानक से उनके फेस पसंद बदल जाते हैं और वो कहते हैं, लेकिन उसके बाद अचानक से गुबू ओरिजिन में आ गए। और इसको सुनकर तो जो यान का भी दिल ठंडा हो जाता है, क्योंकि जॉन समझ गया था अब बात मेन पॉइंट पे आ गई है। तभी एल्डर कहते हैं, गोबू ग्रेट वर्ल्ड के लिए एक शराब थे और ये मेरे और अनगिनत जनरेशन के लिए एक श्राप था, क्योंकि उन्होंने ग्रेट वर्ल्ड में कहर बरसाना स्टार्ट कर दिया था। जिसके बाद किसी रीजन के बाद गुबू के नाइन किंग अचानक से अपेयर होते हैं और ऐसा कहते हुए ज्योतियानलिंग उसका चेहरा तो पूरी तरीके से उदास हो जाता है और लहजे में काफी गुस्सा होता है। तभी जॉन भी अपने दिल में सोल डैमेज के नाइन डिसाइपल्स को सुनकर काफी ज्यादा शौक हो जाता है और वो खुद से ही कहता है, क्या ये स्टार्टिंग से ही नाइन थे? तभी एल्डर कहते हैं, उस टाइम पे गुबू के बीच केवल पांच ही किंग थे, बाकी के बचे हुए चार अभी भी हाइबरनेशन में थे। हालांकि ये पांच लोग नीदरलैंड डोमेन की आर्मी के साथ अलायंस में शामिल हो गए थे और इन्होंने ग्रेट वर्ल्ड के अंदर एक बहुत बड़ा डिजास्टर लाया था। साथ ही इनके साधन और कल्टीवेशन टेक्निक्स भी काफी अजीब थी, जो वास्तव में डेड लोगों को भी कंट्रोल कर सकते थे। तुम खुद ही सोचो छोटे साथी, क्या एक जनरेशन के लोग अनगिनत जनरेशन के पावरफुल और टैलेंटेड लोगों के खिलाफ लड़ सकते हैं? ये सुनकर जो यान के भी हाव बदल जाते हैं और उसे अननोन रीजन के साथ याद आता है कि सोल डैमेज इतने पावरफुल क्यों थे, जिसपे जो तियानलिंग तुरंत ही कहते हैं, उस टाइम पे ग्रेट वर्ल्ड मुश्किल से ही गुबू के बराबर हो सकती थी। मुझे पूरा विश्वास था कि मेरी जो स्ट्रेंथ है वो काफी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और ये शायद इसलिए भी था क्योंकि उस टाइम पे मैं काफी यंग और उतावला था और मैं गुबू के जड़ तक जाना चाहता था, उसे मारना चाहता था और बाकी के बचे हुए चार गुबू को किंग्स को भी मैं ढूंढ कर मारना चाहता था जिनका जागना बाकी था। और ऐसा कहते हुए जो तियानलिंग थोड़ा सा निराश दिखाई देते हैं। तभी जॉन कहता है, एल्डर क्या आप फेल हो गए थे? जिसमें जो तियानलिंग कहते हैं ये सही है, मैंने गुबू की स्ट्रेंथ को वास्तव में कम करके आंका था। जिसमें जो तियानलिंग कहते हैं ये सही है, मैंने वास्तव में गुबू की स्ट्रेंथ को कम करके आंका था, हालांकि मैं उन्हें अपनी शॉट से तो नहीं मार पाया, इसके बजाय मैंने उन्हें जल्दी जगा दिया था। और ऐसा कहते हुए जो तियानलिंग काफी ज्यादा गुस्से में चिल्लाने लगते हैं और जमीन पे पीटने लगते हैं। जिसके बाद वो कहते हैं नाइन गुबू किंग्स को एक साथ अपेयर होते हुए देखकर ग्रेट वर्ल्ड और भी बुरी हुई हालत में आ गया था और इसके कारण अनगिनत लोग मारे गए थे और अनगिनत डिसाइबल्स और पावरफुल एक्सपर्ट भी मारे गए थे और इसमें मेरे सबसे अच्छे दोस्त को भी फंसाया गया था। हालांकि अपनी फैमिली की खातिर मैंने सब कुछ दांव पे लगाने के बारे में भी संकोच नहीं किया। हालांकि मैं मेरी पावर के साथ ग्रेट वर्ल्ड में उतरा, लेकिन मुझे हर किसी ने एक्सेप्ट करने से मना कर दिया। यहाँ तक कि ह्यूमन ट्राइब में लोग मुझे पापी कहने लगे थे और सभी लोग मुझे सिंफुल ब्लड कहते थे और ये नाम मेरे साथ ऐसे ही जुड़ा है। और ऐसा कहते हुए उनकी आंखें हल्की सी लाल हो गई होती हैं और चेहरे पे एक हेल्पलेस स्माइल होती है। जो तियानलिंग की बात को सुनने के बाद जान भी शौक रह जाता है और उसे समझ नहीं आता कि वो क्या कहे, क्योंकि जो तियानलिंग ने गलती से चार सोल डेमन किंग्स को आजाद कर दिया था, जिसने ग्रेट वर्ल्ड के पूरे के पूरे बैलेंस को बिगाड़ दिया था और इनफाइनाइट सिविल वॉर के अंदर ग्रेट वर्ल्ड कूद पड़ा था। इसीलिए ऐसा कहना कुछ भी गलत नहीं था कि वो ह्यूमन ट्राइब के लिए एक पापी थे। लेकिन अगर दूसरे तरीके से भी देखें तो चार गुबू किंग्स को देर सवेरा प्यार होना ही था, बस ये टाइम की बात थी। इसीलिए ये पाप अकेले जो तियानलिंग के ऊपर छोड़ देना ये सच में काफी ज्यादा बुरी बात थी। तभी जो तियानलिंग तुरंत ही कहते हैं क्या आपको भी ऐसा ही लगता है, और उनकी वॉइस में पेन को साफ साफ बर्दाश्त की फील किया जा सकता था। दूसरी तरफ जोयान चुप था क्योंकि एशियन टाइम के बारे में उसे नहीं पता था और वो नहीं जानता था जो तियानलिंग ने जो किया वो सही था या नहीं। तभी एल्डर कहते हैं इसे भूल जाओ, आखिरकार तुम एक छोटे बच्चे हो, तुम भला इसके बारे में क्या ही जानते होगे। दुनिया वास्तव में मुझे पापी कहती है, मुझे ह्यूमन ट्राइब से बाहर निकाल दिया गया है, यहाँ तक कि कुछ पावरफुल एक्सपर्ट ने तो नफरत के कारण मुझे मारने तक की कसम खाई थी। मैंने अपनी पूरी कोशिश की ग्रेट वर्ल्ड को समझाने के लिए, लेकिन उनमें से किसी ने भी मुझ पर विश्वास नहीं किया था। जो तियानलिंग कहते हैं क्या मजाक है, मैं ग्रेट वर्ल्ड के अंदर शांति लाना चाहता था, लेकिन किसने सोचा था कि मेरा मन, मेरा अंत ऐसे होगा। दूसरी तरफ जोयान कुछ भी नहीं कहता और चुपचाप उसकी बात सुनने लगता है। तभी जो तियानलिंग कहते हैं अपनी गलती की भरपाई करने के लिए मैंने पूरी लाइफ को गुबू की इविलनेस को शांत करने के लिए लगा दिया था। हालांकि भले ही मेरे पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्ट्रेंथ थी, फिर भी मैं उनके राजा को नहीं मार सकता था। केवल सिंक्रोनाइजेशन आर्ट ही उसे हैवीली इंजर्ड कर सकती थी। हालांकि उस टाइम पे स्टारफील्ड काफी कमजोर था और मेरे सबसे अच्छे फ्रेंड की फैमिली भी स्टारफील्ड में थी और गुबू की गड़बड़ी के कारण मेरी फैमिली काफी बुरी हालत में थी, इसीलिए मेरा फ्रेंड लोअर रियलम में चला गया और इसके बाद फिर से वहां पे रिबॉर्न हुआ। इसीलिए उस टाइम तक मैंने हिडन तौर पर उसे प्रोटेक्ट किया था और उस टाइम पे नीदरलैंड के दर्जनों हेवनली सॉवरेन लेवल के वॉरियर्स ने ग्रेट वर्ल्ड के ऊपर अटैक किया था। हालांकि मैं बैटल डोमेन में था और यहाँ के धर्म आइडल स्टार डोमेन में थे। हालांकि मैंने उनके साथ काफी बड़ी फाइट की और उसके बाद वे सभी हेवनली सॉवरेन लेवल के वॉरियर मारे गए थे। लेकिन वास्तव में नीदर डोमेन के सबसे ग्रेट सेंट लेवल के वॉरियर ने मुझ पर हमला कर दिया और मुझे मार दिया। इसकी बात को सुनकर जोयान एक गहरी सांस लेता है और दिली दिल में एल्डर की काफी तारीफ भी करता है कि वास्तव में उन्होंने इतना कुछ किया था और इतना कुछ फील किया था। सॉरी, यहाँ पे उसका धर्मा आइडल नीदरलैंड डोमेन के सबसे पावरफुल एल्डर के हाथों मारा गया था। धर्मा आइडल आपको पता ही होता है, जैसे डोमेन लॉर्ड के पास उन्होंने बताया था कि मैं भी धर्मा आइडल था। इसके बाद एल्डर बताते हैं, बाद में मैं, मैं बैटल डोमेन में लौटा तो काफी सारे लोगों ने मुझे घेर लिया था और उनके अटैक के कारण मेरा जो ओरिजिन क्रिस्टल था वो टूट गया था, जिससे मैं आगे कल्टीवेशन करने में कैपेबल नहीं था, इसीलिए मैं स्टार डोमेन में लौट आया। और उस टाइम पे काफी पावरफुल लोगों ने भी अटैक किया था, जिससे गुबू के जो डिजास्टर थे वो धीरे धीरे शांत हो गए। इसीलिए मैंने अपनी आइडेंटिटी को छिपाने का फैसला किया। इसके बाद मैंने एक फ्रेंड बनाया और उसे मैकेनिकल आर्ट सिखाई थी। मेरे पास करने के लिए कुछ नहीं था, इसीलिए मैंने जो कुछ भी सीखा था उसे लिखना स्टार्ट कर दिया। लेकिन तभी मेरी बॉडी के अंदर की इंजरीज ने वास्तव में मुझे धीरे धीरे खत्म कर दिया था, जिसके कारण मैं इस लेवल पर पहुंच गया। और ऐसा कहते हुए वो हंसते हैं और कहते हैं, छोटे साथी, हालांकि ये मेरा पीक लेवल तो नहीं है, लेकिन मेरी लाइफ पावर आधे से ज्यादा खत्म हो चुकी है, लेकिन इसे कम मत समझना। अगर मैं तुम्हें मारना भी चाहूँ तो ये बस एक चुटकी बजाने का काम होगा। और ऐसा कहते हुए वो जियान को देखकर फूट फूट कर हंसते हैं। तभी जियान कहता है, सीनियर जो, आप काफी सीरियस हैं, मैंने आपकी सभी बातों को सुना है और मेरे दिल में केवल एक ही वर्ड आ रहा है और वो है रिस्पेक्ट। मैं आपको भला नीचे दिखाने की हिम्मत कैसे कर सकता हूँ। तभी जो तियानलिंग कहते हैं, रिस्पेक्ट, कितने मजाक की बात है, कोई बात नहीं, मेरा आपसे बहस करने का कोई भी इरादा नहीं है, अब आप जा सकते हैं क्योंकि दुनिया शांत हो चुकी है और जब तक सावधान रहेंगे तब तक आप अपनी कैपेबिलिटी के साथ जरूर ही काफी अच्छे अचीवमेंट को इकट्ठा करेंगे। तभी जॉन कहता है, कोई हड़बड़ी नहीं है, सीनियर ऐसा क्यों कह रहे हैं। तभी एल्डर कहते हैं, नाइन गुबू किंग्स पावरफुल लोगों के हाथों मारे गए थे, हालांकि वे काफी खतरनाक थे, लेकिन होली वेपन्स के कारण वो केवल मर ही सकते थे। और भले ही उस टाइम पे नाइन नीदरलैंड डोमेन काफी खतरनाक रहा हो, लेकिन ये केवल एक छोटी सी समस्या है और इसके बारे में ज्यादा बात करने की जरूरत नहीं है। तभी जॉन कहते हैं, एल्डर सच में काफी एक्स्ट्राऑर्डिनरी थे और उन्होंने जनरेशन को स्टेबल करने के लिए अपना सब कुछ दे दिया। मैं सच में आपके लिए काफी ग्रेटफुल हूँ। और इसके बाद जॉन तुरंत ही उन्हें काफी अच्छे से ग्रीट करता है। तभी एल्डर कहते हैं, अगर तुम्हें कुछ कहना है तो बोलो। तो चलो गाइस, इस एपिसोड के साथ अब इसे यहीं पे एंड करते हैं और जोयान क्या बोलने वाला है उसे देखेंगे हम नेक्स्ट एपिसोड पे। ओके, तो बाय बाय थ्री एंड फैमिली।